घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं चेहरे की काले दाग धब्बे और मुहासों के कारण जो निशान पड़ गए हैं आपके चेहरे के ऊपर, गड्ढे पड़ गए हैं, उनको जड़ से मिटाने का बहुत ही गजब का बिल्कुल आसान और घरेलू उपाय। दोस्तों, चेहरे के ऊपर जब काले दाग धब्बे, मुहासों के निशान और त्वचा का रंग काला पड़ जाता है तो कई बार हमें बहुत सी जगहों पर शर्मिंदा होना पड़ता है और इसको हटाने के लिए, जड़ से ख़त्म करने के लिए न जाने कौन-कौन से कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हम यूज करते हैं, लेकिन उसमें केमिकल होने के कारण हम अपने चेहरे की स्किन को और भी ज़्यादा डैमेज कर लेते हैं। यूँ तो मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट उपलब्ध हैं, लेकिन वे महंगे भी हैं और उनके अंदर केमिकल भी हैं, जिनकी वजह से जेब भी हमारी खाली होती है और चेहरे की जो स्किन है वो और भी ज़्यादा बर्बाद हो जाती है और चेहरा बिल्कुल बेकार हो जाता है। खूबसूरती और जो नेचुरल ब्यूटी होती है, खूबसूरती होती है, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है चेहरे के ऊपर से और जो चेहरे की स्किन रूखी सूखी बिल्कुल बेजान लगने लगती है और बहुत ख़राब लगता है। आज इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही आसान और बहुत ही गजब का उपाय, जिसके इस्तेमाल से आप इन सारी समस्याओं से बहुत ही कम समय में और बिल्कुल आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आपके किचन में हल्दी मौजूद होती है हमेशा, सभी के किचन में होती है, इसके बगैर तो खाना बन ही नहीं सकता। दूसरा, नींबू भी आपके घर में ज़रूर होगा, इसके अला इसके बजाय इसके बिना भी किचन अधूरी है। ये दोनों चीज़ें बड़ी आसानी से आपके घर में मिल जाने वाली चीज़ें हैं। इन्हीं का इस्तेमाल करके आज हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जो बिल्कुल बनाना आसान है और इसको इस्तेमाल करना भी बिल्कुल आसान है। सबसे पहले आप अपने चेहरे को साफ पानी से धो लें या नीम का फेस वॉश या फिर एलोवेरा का फेस वॉश इस्तेमाल करके अपने चेहरे को बिल्कुल अच्छे से धो लें। उसके बाद आप एक कटोरी लें और उसमें एक या दो चुटकी, सिर्फ एक या दो चुटकी आप लें थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, ठीक है, सिर्फ इतना। ज़्यादा भी बना लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको बनाकर रख लें, ठीक है। लेकिन आज हम आपको यही बताएंगे कि आप थोड़ा सा पाउडर लें, दो चुटकी, और उसमें आप डालेंगे तीन चार बूंद नींबू की, बस इतना। अब इसको मिक्स करके, नुस्खा बहुत आसान है, पेस्ट बना लें इसका हल्का सा। वैसे इस, इसमें हल्दी हमने बहुत कम ली है, लेकिन फिर भी हम आपको सिर्फ दिखाने के लिए बना रहे हैं। इसका नींबू का यदि बीज आ जाए इसमें तो बीज निकाल दें।
ठीक है, और इस तरह से पेस्ट बना लें। ये एक बार के लिए है, ठीक है। एक बार में आपके लिए इतना चेहरे के ऊपर लगाने के लिए काफ़ी है, ठीक है। और यदि थोड़ा सा आप बनाकर इसको रख लें तो पूरे दिन में आप दो तीन बार लगा लें तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ये बनकर आपका नुस्खा बिल्कुल तैयार है। इसे आप जब चेहरे को आपने धो लें, साफ कर लें, पानी को पोंछ लें, उसके बाद आप इस चेहरे के ऊपर जहाँ भी pimples हैं, pimples के दाग धब्बे हैं और डार्क स्पॉट्स हैं, सब जगह इसको लगा लीजिए, ठीक है। हल्के हाथ से, बहुत हल्के हाथ से मालिश करते हुए उसको आप लगाकर कुछ देर के लिए छोड़ दें। आप समझें कि आधा घंटे या पौना घंटे के लिए इसको लगाकर छोड़ दें और उसके बाद अपने चेहरे को ताज़े पानी से धो लें और बिल्कुल आप देखेंगे कि चार पांच बार लगाने से ही आपके चेहरे के ऊपर जो दाग धब्बे हैं और मुहासों के काले दाग धब्बे हैं, वो पहले बार लगाने से ही वो हल्के पड़ने लगेंगे और वो बेजान हो जाएंगे। यदि आपके चेहरे पर मुहासे भी हो गए हैं तो मुहासे भी पहली बार लगाने से ही वो बेजान होने लगेंगे और मुरझा जाएंगे और सूखने लगेंगे तभी। तो ये आपके चेहरे की जो तमाम समस्या हैं, काले दाग धब्बे, मुहासे या मुहासों के दाग धब्बे जो पड़ गए हैं, झाई हैं, उन सबको इससे बहुत फ़ायदा होगा और आपका चेहरा नेचुरल नेचुरल तरीके से चमकने लगेगा, एकदम दमकने लगेगा और आपका चेहरा पहले जैसा ही बहुत ही खूबसूरत हो जाएगा। और कुछ ही समय यदि आप इसका रिजल्ट अच्छा चाहते हैं तो आप इसे कम से कम दो बार एक दिन में इस्तेमाल कर लें, एक बार सुबह और एक बार रात को सोते समय, ठीक है। इसके साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए घबराएं नहीं, आप इसको यूज कर लें और अपने चेहरे को नेचुरल तरीके से ही बहुत ही खूबसूरत बना लें। और जो बाहर के प्रोडक्ट हैं, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स केमिकल वाले, उनको इस्तेमाल ना करें, उनको छोड़ दें, ठीक है। आप धूप में थोड़ा कम निकलें और आंखों के ऊपर काले चश्मे का इस्तेमाल करें। यदि आप धूप में कहीं जाना ही पड़े तो मुंह को, चेहरे को ढक लें, थोड़ा सा डायरेक्ट सूरज की किरण चेहरे के ऊपर ना पड़े, उनसे भी हमारे चेहरे की स्किन को नुकसान पहुंचता है, क्योंकि चेहरे की स्किन जो है वो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही सेंसिटिव होती है। तो दोस्तों इस चीज़ का ख्याल रखें और अपने चेहरे को नेचुरल तरीके से खूबसूरत बना लें। एक ये बहुत ही गजब का नुस्खा है, इसे इस्तेमाल करें और अपने चेहरे को हमेशा ही जवान और खूबसूरत बनाए रखें। हम जल्दी फिर लौटेंगे। यदि आपको हमारा ये नुस्खा और हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।